अध्या 21 युद्ध की तैयारी प्रथम विस्पोट के एक गंटे के भीतर विस्पोटकों की द्वनी समाप्त हो गई थी इस गटना को अभी बहुत समय नहीं बीता था कि शिव, परवतेश्वर, सती, नंदी और वीरबद्र 1500 अश्वा रोही सैनिक दल के साथ मंदार परवत के मार्ग पर निकल चुके थे ब्रस्पती के वग्यानिक भी उस सैना दल के साथ अश्वा पर अपने नैता के जीवन की चिंता के साथ सवार थे वे तेजी से चले जा रहे थे और उन्हें आश्वा थी कि वे उस परवत की यात्रा आट गंटे से कम समय में तैय कर लेंगे वह दित्य प्रहर का अंतिम समय था जब सुर्य सीधे सिर पर चमक रहा था उनका सैना दल सडक के अंतिम मोन से मुढ गया था जहां वन शेत्र समाप्त हो चुका था और परवत दिखाई देने लगा था जिवही उनकी दरश्टी उस परवत पर पड़ी जो सामराजिय का हरदय था तो उसे देखकर एक अतिक कुरुद्र पुकार उठी मंदार को निर्देता पूर्वक नश्ट कर दिया गया था परवत के मद्य में एक विशालकाय ज्वाला मुखी दिखाई दे रहा था वह इस प्रकार परतीत हो रहा था कि जैसे एक अत्यंत विशालकाय असुर ने अपने वरध हातों से परवत के प्रमुक भाग को कल्ची डाल कर बाहर की और निकाल दिया था विज्ञान का अत्यादिक विशाल बवन विद्वस हो चुका था और उसके अवशेश नीचे के मैदानों में बिखरे पड़े थे विशालकाय मतानी अब भी मंतन कर रहा था उसकी भयानक द्वनी उस डरावने द्रश्य को और भी विक्राल बना रहा था बरस्पती शिव ने गर्जना करते हुए अपने गोड़े को आड़ लगा कर तेजी से परवत के मार्ग पर दोड़ा दिया था जहां अस्चरिय जनक रूप से वह मार्ग अभी भी उसी प्रकार पका खड़ा था परतिक्षा करे शिव परवतेश्वर ने पोकारा ये उनकी चाल भी हो सकती है किसी भी जोकिम से अंजान शिव ने गोड़े को उस पत पर परवत के उजले हुए हरदे के मद्य सरपट दोड़ा दिया परवतेश्वर एव सती के नेत्रित्व में वह सेनादल नेलकंड के साथ होने के लिए तेजी से दोड़ पड़ा वे उपर पहुचे तो एक भयानक द्रिश्य उनके सामने था उस भवन के कुछ हिस्से नीव पर तूट कर जूल रहे थे कुछ हिस्से अभी भी धहक रहे थे उस बारम बार के विस्वोट को द्वारा जगे जगे से कटे हुए आसानी से न पचानने योगिय एव जुलसे हुए शरीर के टुकडे हर जगा बिखरे हुए थे यहां तक की मर्तकों को भी पहचानना असंभव था शिव लड़ खड़ा कड गोडे से उतर गया उसके चेरे पर आशा की किरण नहीं बची थी ऐसे प्राण गातक आकरमण में शायद ही कोई बचा होगा ब्रस्पती कैसे इंतरास्द कारियों को देवी अस्तर प्राप्त हुए उत्तेजित परवतेश्वर ने कहा उसके अंदर परतिशोत की ज्वाला दधक रही थी सेनिकों को आदेश दिया गया कि सरीर के समस्ट टुकडों को इखटा करे और एक प्रतक चीता जला कर उन म्रत आत्माओं की दूसरी आत्रा में सायता करने के लिए उनकी अंतियश्टी कर दे जो मारे गये थे उनकी सूची बनाई जा रही थी उस सूची में पहला नाम था मेलुहा के प्रमुक वैज्ञानिक सूर्य वंसी ब्रामन राज हंस जातिवर्ग चिनहित ब्रस्पति का अन्य नामों में अरिश नेमियों के नाम थे जिनहें मंदार की सुरक्षा का बार सौपा गया था एक डांडस वाली बात यह थी कि मृतकों की संक्या बहुत कम थी क्योंकि अधिकतर मंदार निवासी नीलकन के विवा के उस्सव में परतिबाग करने के लिए देवगीरी में उपस्तित थे उस सूची को कश्मीर के सन्यासियों को बेजा जा रहा था जिनके अध्यात्मिक बलों की शक्तिया सरवत्तम मानी जाती थी यदि उन सन्यासियों को इस मृत आत्माओं के लिए पूजा करने के लिए मनाया जाता था तो ये आशा की जाती थी कि इस जन्म की भयानक मिरतियों उनके अगले जन्मों को दुशित नहीं करेगी ये सोम्रस भी हो सकता है सेना नायक एक अन्य विश्वस्निय लगने वाला कारण देते हुए ब्रस्पति के सहायकों को एक प्रमोक वेग्यानिक पानीनी ने कहा शिव ने पानीनी के सब्दों को सुनकर उपर की और देखा ये सोम्रस ने किया कैसे अव इस्वास के साथ सतीन पूचा उत्पादन के समय सोम्रस बहुती अश्टेर होता है पानीनीनी ने कहना जारी रखा उसे सरस्वती के जल के प्रचूर मात्रा में परियोग से इस्तिर रखा जाता है अमारी परियोजनाव में एक प्रमुक परियोजना यह थी कि हमें यह पता लगाना था कि क्या हम आवशक्ता से कम जल का परियोग कर उसे इस्तिर रख सकते हैं अत्वा नही वर्तमान में परियोग में लगने वाले जल की मातरा से भहुती कम मातरा में शिव को याद आया कि ब्रस्पति इस तरह की बाते कह रहा था वज जुकर पाणिनी को ध्यान से सुनने लगा ये एक स्वपन सरद्रिश्य परियोजना थी पाणिनी को वाक्य पूरा करने में कठिना ही हो गई इस युक के महानतव वैग्यानिक और मंदार परवत पर समस्त ग्यानी लोगों के लिए पित्र तुल्य ब्रस्पति नहीं रहे ये सोच पाणिनी के लिए असाहय थी अंदर की अत्यदिक पीड़ा के कारण उसका गला उसके बोल को बाहर निकालने में असफल होग रहा था उसने बोलना बंद कर दिया अपनी आखे बंद कर दी ताकि वह भयानक शन निकल जाए अपने उपर नियंतरन की एक जलक पाकर उसने कहना प्रारम किया वह ब्रसपती जी की एक स्वप्न शुद्रिश्य व्योजना थी वे वापस आ गए थे ताकि आज से प्रारम होने वाले शोत की समस्त तैयारी पूरी की जा सके वे नहीं चाते थे कि हम अंतिम दिन के उस्षव को ना देख सके अंतर वे अकेले ही आ गए थे परवतेश्वर इस्तब्द रहा आपके कहने का अर्थ है कि यह एक दुरगटना हो सकती है हाँ पाणिनी ने उत्तर दिया हम सबको पता था कि यह परिक्षन जोकिम बरा था संभव तो है इसी कारण ब्रस्पती जी ने इसे अकेले ही प्रारम करने का निर्ने लिया होगा इस असंभवी सूचना को सुनकर समस्त कक्षी ही खामोस हो गया पाणिनी अपने नीजी नर्क में चला गया इन सद्मा परदायक गटनाओं से इस्तब्द परवतेश्वर की दर्ष्टी दूर सुन्यत में चली गई सती ने शिव का हाथ थामे हुए उसे गूर कर गहरी चिंता से देखा कि वे अपने मित्र की मिर्टियों पर किस प्रकार महसूस कर रहे थे और संबव है कि वह मातर एक अर्थ हिन दुरगटना हो प्रतम पहर के प्रतम गंटे में बहुत समय बीच चुका था यह निन्य लिया गया कि सेनादल उस द्वस्त परवत के नीचे एक पड़ाव इस्तपित करेंगे वे दूसरे दिन वहां से तभी प्रस्तान करेंगे जब मृत आत्माओं के लिए सबी अनुष्टान पूरे कर लिये जाएंगे दो सवारों को मंदार के समाचार के साथ देवगीरी बेजा जा चुका था परवतेश्वर एव सती एक परवत के किनारे बैटकर दिमेश्वर में बाचित कर रहे थे परवत की तलहटी में ब्रामन वैज्यानिकों के संस्क्रत स्लोकों के पाट की बुनबुनाहट उपर की और परवाही थोकर अतिद्रीय मनो भावों के वातावरन उपस्तित कर रहा था नंदी एव वीरबद्र थोड़ी दूरी पर सावदान के मुद्रा में खड़े होकर अपने सेननायक एव सती को देख रहे थे शेव विचारों में डूबा हुआ मंदार के अवशेशों के मद्य गूम रहा था ब्रिस्पती के पहचान योग्ये किसी भाग को न पाकर उसके हरदे में टीस उट रही थी मंदार में सभी लोग न पहचाने जाने की स्तिती तक नश्ट किये जा चुके थे वह अदेरता से अपने मित्र का कोई संकेत पाना चाता था कुछ ऐसी वस्तू जिसे वह हमेशा अपने पास रख सके ऐसा कुछ जिससे वह लिपट सके कुछ ऐसा जो वर्सों तक उसकी पीड़ा में रहने वाली उसकी संतपत आत्मा को संत्वना दे सके वह गोंगे की चाल से चल रहा था उसकी आँके भूमी पर सुक्स्प परिक्षन कर रही थी वह अच्छनक ही एक वस्तू पर आकर ठहर गई जिसे वह भली बाती पचानता था वह दीरे से नीचे से उठाने के लिए जुका वह चमडे का कड़ा था उसके किनारे जुलसे हुए थे उसके पीचे का खोसने वाला इस्सा जला हुआ था उस बयानक विस्फोर्ट के ताप ने उसके अधिकतर इस्तलों को जला कर बुरे से काला कर दिया था हलाकि उसके केंदर में कड़ाई की हुई बनावट अश्यरे जनक डंग से दाग रही थी शिव ने उसे अपने आखों के समीप लाकर देखा अस्त होते सुर्य की रक्तिम किर्णों ने उस ओम के परतीक चिन्ह में चमक भर दी उस ओम के उपर एव नीचे के दो वक्र बागों के मिलन इस्तल पर दो सर्पों के मुख जुड़े हुए थे तीसरा वक्र पूर्वी की और निकल कर अंत में साप के मुख से समाप्त हो रहा था और इसकी दुरी शाकित जीवा डराने जैसी बाहर निकली हुई थी यह वही था उसने ब्रस्पति की अत्या की शिव ने तेजी से इदर उदर दृष्टी गुमाई अब वह क्रम विशन कर रहा था उसका उद्देश्य था कि वह उस कड़े के मालिक को अत्वा उसके सरीर के किसी अंग को खोज ले लेकिन वहां ऐसा कुछ भी नहीं था शिव मन ही मन चितकार कर उठा उसकी वह चितकार केवल उसे और ब्रस्पती की गायल आत्मा को ही सुनाई देने वाली थी उसने उस कड़े को अपने हातों में कसकर पकड़ लिया अब तक सुलग रही उसके अंगार ने उसकी हतेली को लगबग जला दिया उसने तब भी उसे छोड़ा नहीं को पून तह नश्ट कर दिया जाएगा छोटे-छोटे टुगडों में काट कर शिव, शिव निरंतर आने वाली इस पुकार ने उसे खीच कर वर्तमान के सच में लाकर खड़ा कर दिया सती उसके सामने प्रेम से उसके हाथ का इसपर्स करती हुई खड़ी थी पर्वतेस्वर उसके पास परेसान सा खड़ा था नंदी और वीरबद्र उसकी दूसरी और खड़े थे इसे छोड़ दीजिये शिव सती ने कहा शिव उसे निरंतर देख रहा था अवाक इसे छोड़ दीजिये शिव सतीन कुमलता से दोराया यह आपके हाथों को जुलसा रहा है शिव ने अपनी हतेली खोल दी नंदी ने ततकाल जुक कर उसके हाथ से कड़े को ले लिया और तक्षन ही उसने घरी पीड़ा में चिला कर उस कड़े को नीचे गिरा दिया क्योंकि उसने उसके हाथ को जला दिया था प्रभू ने इसे कैसे इतनी देर तक पकड़ा हुआ था शिव ततकाल ही जुका और उसने कंगन उठा लिया इस बार सावधानी से उसकी अंगुलिया कम जुलसे हुए उस हिस्से को पकड़े हुए थी जिस हिसे में ओम का प्रतिक चिन बना हुआ था वह पर्वतेश्वर की और मुडा और उसने कहा यह दुरगटना नहीं थी क्या? चौकते वे पर्वतेश्वर ने पूचा क्या आपको पूरा विश्वास है? सती ने पूचा शिव ने सती की और देखा और उस कड़े को उठा दिया सर्पो वाला ओम इस पश्ट दिखाई दे रहा था सती ने गहरी सांस चोड़ी परुतेश्वर, नंदी और वीरभद्र ततकाल ही उस कड़े को देखने के लिए समीब चले गए नागा वही कमीना जिसने मेरू में सती पर आकर्मन किया था शिव ने गुर्राकर कहा वही नागा जिसने मंदार परवस से वापस जाते समय हम लोगों पर हमला किया था यह वही कमीना है, कुतिया का पिल्ला उसे इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी शिव वीर बद्रे ने कहा परवतेश्वर की और मुड़ते हुए शिव ने कहा हम आज राथ ही देवगीरी लौट चलेंगे हम युद की गोशना करते हैं परवतेश्वर ने सहमती में सीर हिलाया मिलुहा का युद परिशत सांती से बैटा हुआ था वे मंदार में शहीद होने वालों के सम्मान में पांच मिनट का मौन धारन कर रहे थे परवतेश्वर और उसके 25 सेनापती समराट दक्ष की दाहिनी और बैटे हुए थे दक्ष के बाई और नीलकंट कंखला के नेत्रित्यु में प्रसासनिक ब्रामन एव 15 प्रांतों के राजियपाल बैटे हुए थे परिश्वत का नेने किया जा चुका है दक्ष ने कारवाई प्रारम करते हुए कहा प्रश्ण ये है कि हम कब आकरमन करें अधिक से अधिक हमें एक महीने का समय लगेगा जब हम युद के लिए प्रायन करेंगे महराज परवतेश्वर ने कहा आप तो जानते ही है कि मेलुहा एव स्वपन देव के मद्य कोई सडक मार्ग नहीं है हमारी सेना को सगन एव अभेद्य जंगलों से ओकर गुजरना होगा इस प्रकार यदि हम एक महीने में भी प्रायन करते हैं तो स्वधीप में हम तीन महीने से पहले नहीं पहुच सकते इसलिए समय ही इसका सार है तो फिर तैयरी प्रारम कर दी जाए महराज कंखला ने शत्रियों के युद की पुकार में ब्रामनों के तरके के स्वर को जोड़ते हुए कहा क्या मैं दूसरा उपाय सुजा सकती हूँ दूसरा उपाय चकित दक्ष न पूचा कृपया मुझे गलत मत समझी है कंकला न कहा मैं मंदार के गटना पर संपून सामराजी के करोध को समझती हूँ किन्तु हम अपराद करताओ से प्रतिशोद लेना चाते हैं न कि समझ स्वधीप वासियों से क्या हम इसका प्रियास कर सकते हैं कि इससे पहले की युद की तलवार उठे पहले हमारा काम चुरी से ही चल जाए जिस मार्क का आप सुजाव दे रही है वह कायरो वाला है कंखला पर्वतेश्वर नहीं पर्वतेश्वर मैं सकुछ सुजाव नहीं दे रही कि हम कायरो की बाती बैटा रहे और कुछ ना करें कंखला ने विनम्रता से का मैं ऐसे उपाय का सुजाव दे रही हूँ जिससे संभव है कि हम अपने सैनिकों के एव अन्य निर्दोस के लहू बहाए बिना ही अपना परतिशोत पूरा कर सकते हैं मेरे सैनिक समराजी के लिए रक्त बहाने को तयार है परदान मंत्री महोदया मैं जानती हूँ कि वे तयार है कंखला ने सयम रखते हुए कहा और मैं यह भी जानती हूँ कि आप भी मेलुहा के लिए अपना रक्त बहाने को तयार बैटे हैं परन्तु मेरे कहने का आर्थ यह है कि हम समराज दिलिप के पास अपना दूद बेज सकते हैं इस अनुरोद के साथ कि वे अपराद्यों को हमारे सुपरूद कर दे जिन्होंने इस आकर्मन का अपराद किया है हम यह जेतावनी भी दे सकते हैं कि अदिवे ऐसा नहीं करते हैं तो हम अपनी पूरी शक्ती के साथ आकर्मन कर देंगे उसकी आँखे अधीरता में तिरेर रही थी परवतेश्वर ने कहा उससे अनुरोद करें और वह क्यों सुनेगा दश्कों से स्वधिप वासी अपनी अधम गतिविदिया करके हमसे बचते रहे हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि हमें युद करने की उकात नहीं है और यदि हम मंदार परवत जैसे उपद्रवी कारिये के बाद भी इस छोटी छूरी वाली युक्ती की बात करेंगे तो उन्हें पूरा विश्वास हो जाएगा कि वे कभी भी हम पर आकरमन कर सकते हैं और हम उनका परतिउत्तर नहीं देंगे मैं इस सहमत उपरवतेस्वर कंखला ने कहा उन्हें ने तरास्दिकारिय साकरमन कराए क्योंकि वे डड़ते हैं वे इस बास से ड़ते हैं कि वे हमसे आमना सामना कर मुकाबला नहीं कर सकते वे डड़ते हैं कि वे हमारी स्रेष्ट तकनीक एव युद के उपकर्णों से हमसे जीत नहीं सकते मैं केवल उस विचार से सहमत होकर कर रही हूँ जो प्रभू शीव ने तब कहा था जब वे यहां आये थे उनसे लड़ने से पूर्व क्या हम उनसे बाचित नहीं कर सकते हैं यह एक ऐसा अवसर है जिससे संभव है कि वे इस बात को स्विकार कर ले कि उनके समाज में कुछ ऐसे वर्ग हैं जो त्रास्दी फैलाते रहे हैं यदि वे उन्हें हमारे सुप्रुद कर देते हैं तो हम एक साथ अस्तित्व में रहने के उपाए भी ढूण सकते हैं मैं नहीं मानता कि शिव अब उस तरीके को सोचते हैं परोतेश्वर ने नीलकंड की और इशारा करते हुए कहा वे भी परतिशोद लेना चाते हैं कि कम से कम आप मेरी बात अवे सी समझेंगे जो मैं कह रही हूँ यहां तक कि यदि ब्रस्पती भी होते तो यहीं चाते कि जब तक यह संभव है तब तक हिंसा से दूर ही रहा जाए जिस प्रकार प्रचंड अगनी पर मूसलादार वड़सा का असर होता है ठीक उसी प्रकार इस अंतिम वाक्या ने शिवक पर असर किया था वह कंखला की और मुड़ा और उसने उसकी आँखों में गहराई से देखा उसके बाद उसने दक्ष की और मुड़कर कहा महराज संभवतह जो कंकला कर रही है वह सही है संभवतह हम उन्हें प्राश्चित करने का आउसर देने के लिए एक दूद को स्वधीप बेश सकते हैं यदि हम निर्दोशों की हत्या से बस सकते हैं तो इससे मात्र हमारा ही बला होगा हाला कि मेरा सुजाव है कि इसके बाद भी हम युद की तैयारी प्रारम अवश्य कर दें असल में हमें इस संभावना के लिए तैयार रहना चाहिए कि यदि चंद्रवन सी हमारे प्रस्ताव को अश्विकार करते हैं तो हम पूर्व से ही तैयार रहें महादेव ने वचन बोल दिये हैं दक्ष ने कहा मैं प्रस्तावित करता हूँ कि यही युद परिशत का निर्णा है जो इसके पक्ष में है वे अपने हाथ उपर करें उस कक्ष में सारे हाथ उपर उड़ गए साचा बना दिया गया शांती का एक प्रियास किया जाएगा यदि वह सफल नहीं होता है तो मेलूहा वासी युद छेड़ देंगे मैं एक बार पुनह असफल रहा बद्र शिव रो पड़ा जिसको आवशकता हो मैं उसकी सुरक्सा नहीं कर सका शिव अपने महल के आंगन के नीजी शेत्र में वीर बद्र के पास बैटा हुआ था अत्यादिक चिंतित सती ने वीर बद्र को आमंतरित किया था ताकि शोक संतप्त शिव को वापस वर्तमान की सच्चाई में लाया जा सके शिव ने एक आवरन ओड लिया था वह बोल नहीं रहे थे रो नहीं रहे थे सती न आशकी थी कि जहां वह असफल रही वह उनके बचपन के मित्र सफल हो सकते थे आप स्वयम को दोस कैसे दे सकते हैं शिव वीर भद्र ने चिल्लम अपने मित्र को देते हुए पूचा यह आपका दोस कैसे हो सकता है शिव ने चिल्लम उठा ली और एक घहरा कश लिया गांजा उसके सरीर के अंदर फैल गया लेकिन उसने कुछ सायता नहीं की पीड़ा को चदिग ही मर्म इसपरसी थी शिव ने अर उची से नतुने फुला कर चिल्लम को एक और फैक दिया जहीं उसकी आखों में आशूं की बाड़ आई तो उसने आसमान की और देखा और सोगंद ली मैं आपके लिए परतिशोद लूँगा मेरे भाई चाहे वह मेरा अंतिमकारी ही क्यों नहो चाहे मुझे बचे हुए जीवन का हरशन इसमें बिताना पड़े चाहे मुझे बार बार इस जगत में आना पड़े मैं आपके लिए परतिशोद लूँगा चिंतित मुक से वीर बद्र ने सती की और मुड़कर देखा जो कुछ दूरी पर बैठी हुई थी सती उटकर खड़ी हो गई और उनकी और चलने लगी वह शिव के पास आई और उनकी संतब्त आत्मा को सांतुना देने के उद्देशे से अपने ठके हुए सिर को उनके वक्ष इस्तल पर रखकर उससे लिपट गई सती को तब आश्चर्य हुआ जब शिव ने पूर्व की भाती अपनी बाहें उटा कर उसे जकड़ा नहीं वह बिना हिले डूले बैटे रहे रुक रुक कर गहरी सांस लेते रहे प्रभू चकित वक्र ने सावदान होते हुए पोकार कर कहा वैसा ही 24 अन्य सेनापतियों ने भी किया सम्मान देने के लिए क्योंकि यूद की रणनीती बनाने वाले कक्ष में नीलकंड के आगमन की गोश्णा हो चुकी थी परवतेश्वर दीरे से उठ खड़ा हुआ वह बहुती साहनुभूती पूर्वक बोला क्योंकि उसे पता था कि शिव अभी भी ब्रस्पति की उस भयाना खत्या की पीड़ा का अनुभव कर रहा था आप कैसे हैं शिव? मैं ठीक हूँ, धन्यवाद हम लोग यूद की रणनीती पर विचार विमस कर रहे थे, मैं जानता हूँ शिव ने कहा, मैं सोच रहा था कि मैं भी इसमें शामिल हो जाऊँ नी संदेह, परवतेश्वर ने अपनी कुर्सी को एक और करते हुए कहा सबसे महत्वपूर्ण समस्य जो हमारे सामने है परवतेश्वर ने शिव को उस समय तक की गई योजना के बारे में बताने का प्रियास करते हुए कहा वह है मेलूहा एव स्वधीप के मद्य परिवहन संपर्क कोई संपर्क नहीं है, क्या ये सही है? बिल्कुल सही है, परवतेश्वर ने उत्तर दिया चंद्रवन्शियों ने सो वर्स पहले हमारे हातों पराजित होने के बाद अंग बंग करने की नीती अपनाई थी उन्होंने मेलूहा एव स्वधीप के मद्य अस्तित्व में रही समस्त अधारभूत सरचनाव को नश्ट कर दिया था उन्होंने अपने सिमांत के नगरों की जनसंक्या भी कम कर दी और उन्हें अंदर की और बसा दिया था कोई असी नदी नहीं है जो हमारे सित्र से उनके सित्र तक जाती है शंशेप में हम यह कर सकते हैं कि हमारे पास वर्तमान में ऐसा कोई तरीका नहीं बचा है जिससे कि हम अपने विशाल काए स्रेष्टतर तक्निकी वाले युद के यंत्रों को स्वदीब की सीमाव تक लेकर जा सकते हैं यही उनका उदेश्य भी रहा होगा शिव ने कहा आपकी स्रेष्टा आपकी तक्निक है उनकी स्रेष्टा उनकी संक्या है उन्होंने आपकी सक्टी को निस्वल कर दिया है यिठार्त और यदि हमारे युद्ध की यंत्र इस योजना से निकाल दिये जाएं तो हमारे एक लाग सैनिक उनके दस लाग सैनिकों से जलाप्त वित हो जाते हैं उनके पास दस लाग की जन संक्या वाली सैना है शिव ने उत्सुक तक से पूचा जी हाँ प्रभू, वक्रे न कहा हम पूरी तरह से निश्चित नहीं है किन्तु यह हमारा अनुमान है हाला कि हमारा यह भी अनुमान है कि नियमिस सेना लगबग एक लाकी ही होगी शेश, अन्शकालीन अनियमिस सेनिक होंगे परियोग में लाया जाता है यह तो ग्रणास्पद है परतेश्वर ने कहा शत्रियोग के कारिये के लिए सुद्रो, एव वैश्यों की जान जोकी में डालना अत्यंद ही ग्रणास्पद है असल में उनके सत्रियों का कोई मान ही नहीं है शेव ने परवतेश्वर की और देखा और सहमती में सीर हिलाते हुए पूछा क्या हम अपने यंत्रों के पूर्जे खोल कर स्वधीप की सीमा में ले जाकर पुना एकत्रित नहीं कर सकते हैं हाँ हम कर सकते हैं परवतेश्वर ने कहा, किन्तु यह तक्निकी रूप से मात्र कुछ यंत्रों के साथ ही हो सकता है, हमारे जो सबसे विद्वन्स यंत्र है, जिनसे हम उन पर बारी पड़ते हैं, हमारी लंबी दूरी तक मार करने वाले शीला प्रक्षेपक यंत्रों को कार खाने से बाहर एकत नहीं किया जा सकता है, लंबी दूरी तक मार करने वाले शीला प्रक्षेपक यंत्र, हाँ, परोतेश्वर ने उत्तर दिया, यह विशाल काये पत्रों, एव धहकते हुए आग के गोलों को एक किलोमीटर की दूरी तक फैक सकता है, यदि इसका प्रियोग प्रभावी ढंग से किया जाता है, तो यह दुश्मंज की सेना को अत्यादिक दुर्बल एव लगबग नश्ट कर देती है, ताकि उसके बाद अश्वा रोही एव पैदल सेना अपना काम सफलता पूर्वक कर सके, देखा जाए तो पूर्व में जो काम हाती करते थे, यह लगबग उसी प्र अंत्रन खो बैठती है, असल में पिछले युद में स्वधीप वासियों को उनके हातियों ने ही संहार की और अग्रसर किया था, क्या सचमुच में शिव न पूचा, हाँ परुतेश्वे न उत्तर दिया, महावत के उपर गोली बारी, एव युद के नगाडों से अत्यदि बस आकरमन कर उन्हें समाप्त कर देना ही शेस बचा था, तो फिर हाती नहीं, सर्वता नहीं, परुतेश्वे ने कहा, तब इसका आर्थ यह हुआ, कि हमें अपने साथ कुछ ऐसा लेकर जाना होगा, जो उनके अंश कालीन सेनिकों को पूरी तरह से नरम कर सके, ताकि संक्य की ज्वेश्ता को निस्वल किया जा सके, परुतेश्वे ने समत ओकर सीरह लाया, शिवने खिडकी से बाहर दूर अपनी द्रश्टी दोड़ाई, जहां प्रात्यकालीन रुकी हवा पत्तों में फड़फडाहट उत्पन कर रही थी, वे पत्ते हरे थे, शिवने घहरी द्र यो क्यों नहीं करते, बान, चकित होकर परुतेश्वेन पूचा, धनूर विद्या अधिकतर कुलीन शत्रियों के मद्य द्वन्द यूद करने वाली यूद कला थी, हलाकि अब यह मात्र कुलीन शत्रियों के लिए एक प्रदशन की कला बनकर रह गई थी, क्योंकि एक दू युद के किन्तुवे युद में निर्णायक नहीं थे एक समय था जब धनुस एवबान जन्सहार के अस्तर के रूप में युद की रन्नीती में महत्वपून होते थे वह समय देवी अस्तरों का था अधिकतर ऐसे अस्तर सामनितह वानद्वारा चोड़े जाते थे फिर कई इंक्यात्मक स्रेणी को कैसे कम कर सकता है प्रभू वक्र ने कहा यहां तक की सबसे दक्ष धनुदारी को भी कम से कम पांस सेकंड लक्ष यसादने बान को चलाने और शत्रू को मारने में लग जाता है हमारे पास मत्र एक सो ऐसे सत्रिया हैं जो स्वन इस्तर के धनुरदर ह शेश बान चला तो सकते हैं, किन्तु उन पर विश्वास नहीं किया जा सकता है इस परकार हम एक मिनट में 1270 से अधिक को नहीं मार सकते ये चंद्रवंशियों के विरुद युद में अवश्य ही परियाप्त नहीं हो सकता है मैं बानों को एक के सामने एक के चला कर युद करने की बात नहीं कर रहा शेव ने कहा, मैं कह रहा हूँ कि उनका प्रयोग शत्रियों को नरम करने में जन संहार के अस्त्र के रूप में किया जा सकता है अपने सुनने वालों के न समझ पाने वाले भावों पर बिना ध्यान दिये ही शीव ने कहना जारी रखा मुझे इसकी व्याख्या करने दीजिए हम निचले चैनी जाती वर के शत्रियों के धनुर धारियों का एक दल तयार करते हैं किन्तु उनके लक्षे अच्छे नहीं होंगे वक्रे न कहा इसे कोई अंतर नहीं पड़ता है मान लीजिए कि हमारे पास पांच अजार ऐसे दनुसदारी है मान लीजे कि हम उन्हें इस प्रकार प्रशिक्षित करते हैं कि वे मातर मार कर सकने वाली दूरी सही कर लेते हैं मान लीजे कि उनका काम चंद्रवंशिय की सेना की और बिना लक्षे के बान छोडने मातर का है यदि उन्हें लक्षे साधने की आवसकता नहीं है तो वे और भी अधिक गती से बान छोड़ने में सक्सम हो जाएंगे संभव तह परतेक एक दो सेकंड में एक बान परोतेश्वर ने अपनी आखे संकुचित कर ली क्योंकि इस विचार की महत्ता का अनुमान उसे हो गया था बाकी के सेनापती अभी भी अपने विचारों को समझ की इस्तिती में लाने के परियास में थे इस बारे में सोचिये शेव ने कहा परतेक दो सेकंड में चंदरवन्शियों के उपर पांच हजार बानों की वर्ष्टी होगी मान लीजिये हम ये आकरमन दस मिनट तक निरंतर करते हैं लगबग निरंतर बानों की इस एक वर्ष्टी को इन बानों का प्रभाव भी लगबग वई होगा जैसा पिछले युद में हातियों का हुआ था अति उत्तम वक्र उत्तेजना से उचल पड़ा और संभवतह परोतेश्वर ने कहा यदि लक्षे का कोई अंतर नहीं पड़ता है तो हम उन्हें इस प्रकार प्रशिक्षित कर सकते हैं कि वे पीट के बल लेट कर पाउवों पर धनुस रख सकते हैं और उसकी डोरी को अपनी गर्दन तक हीच कर उसे छोड़ सकते हैं जब तक कि उनके पाउव उस दिशा में होंगे यह काम करेगा अति उत्तम शिव ने उत्तेजना से कहा क्योंकि तब धनुस बड़े आकार के हो सकते हैं और हम लंबी दूरी तक मार कर सकते हैं और बान बड़े और मोटे हो सकते हैं लगबग बाले की तरह परोतेश्वर ने सैनिक होंगे और जिनके पास लोही की डाले होंगी क्या अब हमारे पास उनका उत्तर है शिव ने पूछा हाँ अब उत्तर है परवतेश्वर ने एक मुस्कान के साथ कहा वह वक्र की और मुडा इस दल की स्तापना करो मुझे दो सप्ता के अंदर पांच जार ऐसे चैनिक चाहिए ये दल तयार रहेगा प्रबू वक्र ने कहा आप क्या बात करना चाते हैं शिव परवतेश्वर ने धातू विज्ञान के कार खाने में प्रवेस करते हुँ पूछा शिव के अनुरोत के अनुसार उसके साथ वक्र एव प्रसंजीत भी थे वक्र बड़े अन्मने ढंग से दनुसदारी दल को छोड़ कर आया था जिसे वह पिछले एक सप्ता से प्रक्षिक्षन दे रहा था हलाकि वह नेलकंड के एक और अति सुंदर विचार को सुनने का उस्सुप था उसे निराशन नहीं हुई मैं सोच रहा था शिव ने कहा हमें अभी भी दिवार को द्वस्त कर सकने वाले उस यंत्र के समान ही कोई एक यंत्र चाहिए जो उनकी सेना के केंद्र को तोड़ सके वह केंद्र जहां उसके सेना नायक अपने नियमिस सेनिकों को रखेंगे जब तक वे होते हैं हमारी विजय निश्चित नहीं कई जा सकती है बिल्कुल सही परवतेश्वर ने कहा और हमें इस बात को मान कर चलना होगा कि ये सेनिक इतने अनुशाशित होंगे कि वे अपनी बनावट से विरल नहीं होंगे चाहे बानों की कितनी भी वर्सा हो जाए बिल्कुल सही शिव ने कहा और हम उस द्वस्ट करने वाले यंत्र को नहीं ले जा सकते नहीं हम नहीं ले जा सकते प्रभू वक्र ने कहा यदि हम ऐसी दिवार को द्वस्ट करने वाले मानविय यंत्र का निर्मान करे तो कैसा रहेगा बताईए परोतेश्वर अब दीरे दीरे ध्यान से बात सुनने लगा था मान लीजिए हम हर और से बीस आदमें की संख्या वाली एक वरगा कार सरचना बनाए शिव ने कहा मान लीजिए कि इन में से परतेग व्यक्ति अपनी धाल से अपने शरीर के बाएं आदे हिस्से की आड ले और आदे हिस्से से अपने बाएं और खड़े सैनिक को दाहिने हिस्से की आड परदान करे यह उन्हें धाल के मद्य से भाले को आगे की और चलाने में सायता करेगा परोतेश्वर ने कहा बिल्कुल सही शिव ने कहा और पीछे के सैनिक अपनी धालों को धकन की तरफ परियोक कर अपनी आड के साथ साथ अपने सामने के सैनिक को भी आड परदान करेंगे यह बनावत एक कच्वे की तरकी होगी जिसकी आकरमन से बचाव करने के साथ साथ वे ढाले कच्वे की कवच की बाती ही अब भेद्धी हो जाएगी किन्तु हमारे भाले शत्रों को भेदने के लिए उप्योगी होंगे और हम अपने सबसे अधिक शक्तिसाली एव अनुभवी सैनिकों को सामने रखेंगे ताकि हमारे कच्वे का नेत्रित्व सुद्रड रहे प्रसंजित ने कहा नहीं परवतेश्वर ने कहा सबसे अनुभवी सैनिकों को पीछे और बगल में रखना होगा ताकि नव युवा सैनिक यदि गबरा जाते हैं तो भी हमारा ये वर्ग किसी भी हालत में तूट कर बिखरे नहीं ये पूरी की पूरी बनावट तभी प्रभवी होगी जब पूरा का पूरा दल हमेशा एक जुट रहता है बिल्कुल सही शिव ने परवतेश्वर की इस परक पर मुस्कान के साथ कहा और यदि वेक सामान्य भाले के इस्तान पर इसे लेकर चले तो शिव ने एक अस्त्र उपर उठा कर दिखाया जिसकी रूपरी का उसने बनाई थी और सैनिक के धातू विग्यान कार खाने के दल ने जिसे तयार किया था परवतेश्वर उसकी साधरन जलक पर ही आस्चरे मपड़ गया उसका अकार भाले की तरह का ही था किन्तु उसके मुक को चोड़ा कर दिया गया था उसके चोड़े मुक से दो और भाले उसकी बाईं और दाईं और जोड़ दिये गये थे शत्रू पर इसके वार करने का अर्थ था कि एक शत्रू पर एक साथ तीन भालों से वार करना ये तो अत्यन्द ही सुन्दर है शिव परवतेश्वर ने आश्चेरिय से कहा आप इसे क्या पुकारते हैं मैं इसे त्रिशूल कहता हूँ परवतेश्वर ने कहा तुम इस सेन्य दल को इस्तापित करने के प्रवारी हो मैं चाहता हूँ जब हम प्रायन करे तब तक कचुआ सरचना वाले कम से कम पांस दल तयार हो जाने चाहिए मैं इसके लिए तुमें दो हजार सेनिक प्रदान करता हूँ ये काम हो जाएगा सेना नायक प्रसंजीत ने सेनिक अभिवादन के साथ कहा परवतेश्वर ने शेव को आदर से टक्टकी लगा कर देखा बस सोच रहा था कि शेव की राय वास्तों में अद्बुत थी और इस तत्ती के बावजूद कि वह वैक्तिगत पीड़ा में था ऐसे विचारों के साथ कार्य करना सचमुची प्रसंजी नहीं था अन्य लोग जो शेव के बारे में ऐसा कहते हैं संभवत वे सही हो संभवत यही वैक्ति प्रभू स्री राम के अदुरे कार्य को पूरा करेगा परवतेश्वर ने आसा की कि शेव उसे गलत सिद्ध नहीं करेगा शेव राजसा ही सभाकक्ष में दक्ष एव परवतेश्वर के साथ बैटा हुआ था दो प्रसिद अरिष्णेमी सेनापती विध्युन माली एव मायश रेनिक कुछ दूरी पर बैटे हुए थे एक मांसल एव कभी वरगिला होने वाला वैक्ति शेव के समक्स खड़ा था उसके हाथ जुड़े हुए थे वा आग्रह कर रहा था मुझे एक अवसर दीजे प्रभू द्रपकु ने कहा यदि नियमों में परिवर्तन कर दिया गया है तो हम युद क्यों नहीं कर सकते द्रपकु वही वैक्ति था जिसके अंदे पिता ने कोड़ दुआर में शेव का आसिरवात दिया था जब एक बीमारी ने उसके पिता को अंदा कर दिया था और उसकी पतनी और होने वाले बच्चे के प्राण हरन कर लिये थे उससे पहले वह मेलूहा की सेना में सेना पती था उससे अपने पिता के साथ ही विकर्म गोशित कर दिया गया था पहली बात तुमारे पिता कैसे है शिव न पूछा वे अच्छे है प्रभू यदि मैं इस धर्मयुद में आपका संयोग नहीं कर पाऊंगा तो मेरे पिता मेरा परित्याग कर देंगे शिव नम्रता से मुस्कुराया वह भी विश्वास करने लगा था कि यह धर्मयुद ही था एक पवित्र युद लेकिन द्रबकू यदि तुम्हे कुछ हो जाता है तो उनकी देखबाल कौन करेगा मेलू है उनकी देखबाल करेगा प्रभू किन्तु यदि मैं आपके साथ युद पर नहीं जाता हूँ तो वे प्रती दिन हजार बार मरेंगे मैं किस प्रकार का पुत्र कहलाऊंगा यदि मैं अपने पिता के सम्मान में युद भी नहीं कर सकता मेरे सामराजिये के सम्मान में ऐसा प्रतीत हो रहा था कि शिव अभी भी पूरी तरह से निश्चित नहीं था वह इस वारतलाप से दूसरों की अस वीदा को महसूस कर रहा था उसने देख लिया था कि विकर्म वीदी समाप्थ हो जाने के बाद भी जब द्रबकू ने प्रवेश किया था तो किसी ने भी उसे इसपर्स नहीं किया था प्रभू, चंद्रमन्सियों की संक्या हमसे बहुत अधिक है द्रबकू ने कहना जारी रखा हमारे पास जितने भी प्रशिक्षित युद्धा है उनकी हमें आवशकता है कम से कम पाँच जार ऐसे सैनिक है जो युद्ध नहीं कर सकते क्योंकि उन्हें विकर्म गोशित किया जा चुका है मैं उन सब को इखटा कर सकता हूँ हम लोग अपने समरेजी के लिए मरने को इच्चुक एव अधिर है मैं नहीं चाहता कि तुम मेलूहा के लिए मिर्तियू को प्राप्त हो हे वीर द्रपकु शिव ने कहा द्रपकु का चेहरा ततकाल ही उतर गया उसने सोचा कि वह कोट दुआर अपने गर वापस जाने ही वाला था हाला कि शिव ने कहना जारी रखा मुझे यह अच्छा लगेगा यदि तुम मेलूहा के लिए मारे जाते हो द्रपकु ने सीर उठा कर देखा अपने सैनिय दल की स्तापना करो शिव ने कहा दक्ष की और मुड़कर उसने कहना जारी रखा हम इसे विकर्म सैनिय दल पोकारेंगे हमारी सैना में विकर्म कैसे हो सकते हैं यह बहुत ही बेहुदी बात होगी विदुन माली ने क्रोध में गुरा विदुन माली एव मायस रेनिक अपने नीजी वियायाम शाला में धनुस विद्या का नियमित अब्यास करने के लिए जुटे हुए थे विदु मायस रेनिक ने उसे प्रेम से शान्त रहने के लिए कहना चाहा मुझे विदु मत कहो माया तुम जानते हो कि यह गलत है समयने तवे शान्त चित वाले मायस रेनिक ने सीर हिला कर समती प्रकट की और अपने क्रोधी मित्र की कुंटा को बाहर यदि मैं युद में मारा जाता हूँ, तो मैं अपने पूर्वाजो को सामना कैसे करूंगा? विदुन माली ने पूचा, मैं उन्हें क्या उतर दिये पाउंगा? यदि वे पूस्ते हैं कि मैंने कैसे उन लोगों को यूद करने दिया जो शत्रिय नहीं थे जबकि यूद करना मात्र शत्रियों का धर्म है दुर्बलों की सुरक्षा करना हमारा करते भी है हमें दुर्बलों को हमारे लिए यूद करने नहीं देना चाहिए विदु मैं नहीं मानता कि द्रपकु दुर्बल है क्या तुम पिछले चंद्रवंशी युद में उसकी वीरता को बोल चुके हो वह विकर्म है यह उसे दुर्बल बना देता है प्रभु शिव ने आग्या दे दी है कि अब कोई भी विकर्म नहीं रह गया है मुझे नहीं लगता कि नीलकंड सही में असत्य से सत्य को जानते है विदु मायस रेनिक चिला पड़ा विदुनमाली इस सचानक प्रकौप पर सम गया यदि नीलकंड कहते हैं कि यह उचित है मायस रेनिक ने कहना जारी रखा तो यह उचित है धन्यवाद